नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है स्वास्तिक यानी सातिया, जो है sawan के पावन पर्व पर किस प्रकार से धन मार्ग खुलेगा, किस दिशा में सही तरीके से स्वास्तिक बनाया जाए और किस चीज़ से बनाया जाए कि आपके सभी प्रकार के दुखों का जो है अंत हो जाए। सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है, स्वास्तिक जो है बहुत पॉजिटिव ऊर्जा देने वाला होता है। वो जहाँ पर भी बनाया जाता है उस दिशा के जितने भी देवी देवता हैं वो आपको पॉजिटिव जो ऊर्जाएँ हैं वो प्रदान करने लगते हैं। परंतु कई लोग जो है स्वास्तिक बहुत गलत तरीके से बनाते हैं। जैसे आप आज स्क्रीन पर देख रहे हैं, सबसे पहले हम स्वास्तिक बनाना सीखेंगे, किस प्रकार से आपको सही स्वास्तिक बनाना है। उसके बाद आगे आपको बताएंगे कि इसके कितने लाभ होते हैं। तो ये अभी मैं जो है स्केच पेन या जो कलर पेन होता है उसका यूज़ कर रही हूँ आपको बताने के लिए, ताकि आप किस प्रकार से कुमकुम और हल्दी से जो है स्वास्तिक बनाएंगे और उसके बाद अपने जीवन में जो है sawan के इस पावन पर्व पर धन मार्ग खोलेंगे। कृपया वीडियो को ध्यान से देखिएगा किस प्रकार से आपको स्वास्तिक और sathiya बनाना है। और सदैव इस बात का ध्यान रखें कि हमें जो है स्वास्तिक हम जहाँ भी बनाते हैं वहाँ पर साक्षात श्री गणेश का वास होने लगता है। तो आप जो है अपनी पुस्तकों पर बना सकते हैं, बच्चों के रूम में बना सकते हैं। अगर बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है तो पूर्व दिशा की ओर उनका टेबल लगाकर, यानी कि उनका मुख जो होगा पूर्व दिशा की ओर होगा और उनके जस्ट सामने स्वास्तिक, जैसे आप गाय के गोबर से बना हुआ स्वास्तिक ले सकते हैं, कुमकुम का स्वास्तिक बना सकते हैं और हल्दी का स्वास्तिक भी बच्चों के लिए खासा जो है फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि बृहस्पति देव के सानिध्य में हल्दी आती है। तो आप जैसे देख रहे हैं अभी मैं लाल पेन का यूज़ कर रही हूँ आपको बताने के लिए कि कैसे आपको जब कॉपी या पेन पर बनाना है तो केवल और केवल जो है लाल पेन का प्रयोग करना है, क्योंकि लाल रंग जो होता है बहुत पॉजिटिव ऊर्जा तो साथ में देता ही देता है, साथ में आपकी जो धन के मार्ग है वो भी खोलता है। अब हम एक बार और देख लेते हैं कि किस प्रकार से आपको स्वास्तिक बनाना है। कृपया आप जो है ध्यान से देखिएगा। और यहाँ पर जो मैंने ब्लू रंग का भी प्रयोग किया है, ब्लू रंग भी माता लक्ष्मी के एक रंगों में से माना जाता है। अगर आप ब्लू रंग का प्रयोग करते हैं तो आपके जीवन में जो है खुशहाली आती है, पॉजिटिविटी आती है, जो आपका माइंड है वो डिप्रेशन से बाहर जाता है। तो कभी भी आप अगर चाहते हैं कि आपके घर में धन के मार्ग खुल जाए तो घर की दीवार की जो उत्तर दिशा होगी, क्योंकि उत्तर दिशा की जो दीवार होती है वो कुबेर दीवार भी मानी जाती है, इंद्रदेव के लिए भी वो स्थान माना जाता है तथा साथ ही साथ माता लक्ष्मी की दिशा मानी जाती है। तो उस दिशा पे अगर आप पीली हल्दी और अष्टगंध को मिलाकर और गुलाब जल साथ में थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए। अगर आपको गुलाब का तेल मिलता है तो बहुत ही शुभ रहेगा, नहीं तो आप गुलाब जल मिक्स करके स्वास्तिक बनाइए, थोड़ा बड़ा बनाइए और आप जो है वहाँ पर डेली अगरबत्ती दिखाइए। आप देखेंगे कि इस प्रकार से उस दिशा से आपको पॉजिटिविटी मिलने लगेगी, क्योंकि कुबेर की दिशा है, साक्षात कुबेर जी आपके घर में उस स्थान पर विराजमान है, इंद्रदेव विराजमान है, तो वो जो स्थान होता है बहुत पवित्र माना जाता है। किन्हीं वजहों से अगर आपको नहीं पता लगता है कि या उत्तर दिशा जो है आपकी वहाँ पर सामान रखा हुआ है या वो दिशा में द्वार है या किसी प्रकार की अगर कोई दोष है, तो आप घर का जो मंदिर है, मंदिर जहाँ पर आपने रखा है उसे ही आप एक तरीके का अपना घर मानिए और मंदिर के जो उत्तर दिशा होगी वहीं पर आप जो है माता लक्ष्मी को विराजमान कर कर और वहाँ पर ये जो स्वास्तिक या सातिया का चिन्ह है वो बनाइए। श्री गणेश की मूर्ति भी रखिएगा तो आपके जीवन से विघ्नहर्ता गणेश जी सभी विघ्नों को भी हरेंगे और आपको जो है बहुत ही ज़्यादा जो सामान आपका बहुत दिनों से आपको प्राप्त नहीं हो रहा है या धन आपको प्राप्त नहीं हो रहा है या बहुत काम अटक गए हैं आपके, आपकी कई चीज़ें जो हैं आपका बुद्धि भी साथ नहीं दे रही है, परिवार भी साथ नहीं दे रहा, आप देखेंगे कि आपको 11 से 12 दिन के अंदर ही किस तरीके से बहुत ही ज़्यादा जो है पॉजिटिव ऊर्जाएँ तो मिलेंगी मिलेंगी, साथ में आपको बहुत पॉजिटिविटी भी दिखाई देने लगेगी। किसी भी धार्मिक काम में या किसी भी पूजा के समय पर घर के मुख्य द्वार पर, बाहर के द्वार पर स्वास्तिक का निशान बनाकर हमें जो है वहाँ पर ओम नमः शिवाय का या ओम का जाप करना चाहिए। गायत्री मंत्र आता है तो बहुत ही शुभ है, लक्ष्मी जी के बीज मंत्रों का भी जाप कर सकते हैं आप। सावन के महीने में मैं स्पेशली इसलिए कहूँगी क्योंकि सावन का महीना बहुत पर्व हो, मतलब बहुत पवित्र होता है और इस समय पर बहुत ही ज़्यादा जो है देवी देवता प्रसन्न रहते हैं। तो आपको क्या करना है, जैसे मैंने आपको स्वास्तिक बनाना बताया है ठीक वैसे ही आपको, अगर आपको विद्या और बृहस्पति जैसे आपके उच्च के करने हैं, आपको समाज में मान सम्मान चाहिए, आपको धन चाहिए, विद्या चाहिए, साथ ही साथ आप चाहते हैं कि परिवार में प्रेम बना रहे सदैव आपका और आपका जो है बहुत ज़्यादा मान सम्मान हो सब दूर, तो आप हल्दी से जो है स्वास्तिक घर के जो मुख्य द्वार होगा, अगर मल्टी या बिल्डिंग में रहते हैं तो आपका जो फ्लैट होगा उसके दोनों तरफ, और अगर आपका मेन घर होगा तो मेन डोर जहाँ से एंट्रेंस होता है वहाँ पर, और जो डोर सबसे ज़्यादा यूज़ में आता है घर के एंट्रेंस के समय पर, उन दोनों डोर्स पे आपको जो है ये स्वास्तिक बनाना है हल्दी से। वहीं अगर आप चाहते हैं विघ्नहर्ता श्री गणेश जी की कृपा दृष्टि प्राप्त हो आपको और माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त हो आपको, तो अष्टगंध में गुलाब जल या गुलाब का तेल मिलाकर आपको जो है इसी प्रकार से बिना कटा स्वास्तिक बनाना है। यानी कि जैसे मैंने आपको स्वास्तिक बनाया है, आप देखेंगे वो कहीं से भी एक दूसरी लाइन को काट नहीं रहा है। यही होता है स्वास्तिक बनाने का सही तरीका, क्योंकि जब स्वास्तिक बीच में से कट जाता है तो वो जो एनर्जीज होती हैं वो पॉजिटिव नहीं आ पाती हैं। यहाँ पर जो आपने स्वस्तिक बनाना सीखा है वो बहुत क्लियर बना है और वो किसी भी दिशा से कटा हुआ नहीं है। और अगर आपने गौर दिया होगा तो मैंने स्वास्तिक के बीच में जो डॉट होता है उसे गहरा और बहुत बड़ा बनाया था कंपेयर टू अदर डॉट्स। क्यों ऐसा किया था? क्योंकि वो जो होगा वो मुख्य जो मेन पॉइंट होगा आपका, मतलब आपके घर का जो ईशान या जो देव देवी स्थान कहलाता है, घर का मुख्य बीच का कोना, तो उस स्थान पर जो है आपके देवताओं को हम रोक रहे हैं या वहाँ पर हम जो है उस डॉट को गहरा करके ये संदेश दे रहे हैं कि हमें आपकी ज़रूरत है, कृपया आप हमारे घर पर विराजमान हो। तो आपको भी इसी प्रकार से बनाना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपके घर पर आपके जीवन से जो है आ, कुछ बुरे लोग चले जाएं, जिन्हें हम कई बार जाने अनजाने शत्रु समझ लेते हैं, परंतु वो शत्रु नहीं होते हैं, वो कई बार उनके ग्रहों के कारण नेगेटिव हो जाते हैं। तो आप अगर अपने घर में बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी चाहते हैं, आप नहीं चाहते हैं कि आपके घर पर कभी भी लड़ाई झगड़ा हो, लोगों के बीच में मतभेद हो, पति पत्नी के बीच में प्रेम बना रहे, बच्चे सदैव आपकी बात सुने, तो मुख्य द्वार पर आपको साढ़े छः इंच का स्वास्तिक बनाने से बहुत प्रकार के वास्तु दोष तो दूर होंगे, साथ ही साथ आपके घर में जो है शत्रुओं का आना बंद होगा, आपके जीवन में खुशहाली आएगी और वहाँ से जितनी भी पॉजिटिव एनर्जी आएगी वो सदैव ही जो है लक्ष्मी जी को आपके घर पर लेकर आने लगेगी। व्यापार में वृद्धि के लिए कार्यस्थल पर विद्वान आचार्य से स्वास्तिक का निर्माण करवाना चाहिए, जो कि बहुत शुभ माना जाता है, या फिर आप अपनी पत्नी से करवा सकते हैं या अपनी माता जी से, क्योंकि पत्नी शुक्र का प्रतीक मानी जाती है और जो आपकी माता जी होंगी वो चंद्र का प्रतीक मानी जाती हैं। तो दोनों ही आपके जो व्यापार के लिए हैं शुभ मानी जाएंगी। अगर आप किसी पंडित से पूजा द्वारा स्वास्तिक बनवा सकते हैं तो बहुत ही शुभ रहेगा। अगर नहीं करवा सकते हैं तो आप जो है अपनी पत्नी या फिर अपनी माता जी से भी उनके शुभ हाथों से जो है स्वास्तिक का चिन्ह बनवाइए, हल्दी कुमकुम से और गुलाब जल से, और गुलाब की पांच अगरबत्ती रोज़ आपको अपने व्यापार स्थल पर लगानी है, जिससे कि धन में आ रही अड़चने मिटे। और अगर कोई धन की समस्या नहीं भी है तो भी ये कार्य करें ताकि आपके व्यापार में जो है और मुनाफा होने लगे। कार्यस्थल पर उत्तर दिशा में हल्दी से स्वास्तिक बनाने से भी आपको जो है बहुत लाभ देखने को मिलेंगे। जैसे मैंने पहले बताया, उत्तर दिशा जो है देवी लक्ष्मी की, कुबेर देव, इंद्रदेव की दिशा है, तो कार्यस्थल के लिए भी आपके लिए वो जो जगह रहेगी बहुत शुभ रहेगी। तो वहाँ पर हल्दी से स्वास्तिक बनवा कर आप जो है दिवाली के समय पर बनवा सकते हैं। अभी क्योंकि सावन चल रहे हैं तो सावन के समय पर विशेष तौर पर शुक्रवार वाले दिन अपनी धर्म पत्नी से या माता जी से जो है स्वास्तिक का चिन्ह बनवा लीजिए। अगर घर से ही काम करते हैं तो जिस स्थान पर बैठकर काम करते हैं उस उस जगह पर ही उत्तर दिशा में आप जो है चिन्ह बनवा कर और रोज़ पांच गुलाब की अगरबत्ती आप लगाइए। सुबह शाम किसी भी समय पर लगा सकते हैं, इस चीज़ का कोई नियम नहीं है, परंतु कार्य जो है पूर्ण भक्ति भाव से करें।
अब आपको बताते हैं एक ऐसा उपाय स्वास्तिक से जिससे आपके जीवन की सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होगी। आप किसी भी धर्म को मानते हैं, ये सभी धर्म के लोग जो है ये कार्य कर सकते हैं। आप जो है अपने धर्म स्वर पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाइए। स्वास्तिक क्योंकि एक पॉजिटिव चिन्ह है, इससे धर्म का कोई रिलेशन नहीं है, तो आप किसी भी धर्म से बिलोंग करते हैं, स्वास्तिक का चिन्ह बनाइए। वहाँ पर एक जो है मिट्टी का दीपक, आपको अगर घी आप लगा सकते हैं तो घी, गाय का घी से दीपक जलाइए। अगर घी नहीं लगा सकते हैं तो तेल ले लीजिए आप, और तेल जो होगा सूरजमुखी का तेल होगा, इस बात का ध्यान रखिए, इसके अलावा और कोई तेल नहीं चलेगा। सनफ्लावर ऑयल से तेल लगाइए और ये जो दीपक होगा आप अपनी मनोकामना कहते हुए जलाइए, इसे जलने दीजिए। आप अखंड ज्योति हम जैसे जलाते हैं ना, वैसे आपको आप इस बात का ध्यान रखें कि रुई की बाती थोड़ी बड़ी ले लीजिएगा, क्योंकि वो बुझनी नहीं चाहिए दीपक। और आपकी जो भी मनो कामना हो, देवस्थान पर स्वास्तिक बनाकर नियमित रूप से अगर उस पर आप जो है अपना ध्यान देते हैं, दीपक जल, दीपक जलाकर अपनी मनोकामना दिल से कहते हैं, तो वो मनोकामना निश्चित ही जो है आपकी पूरी होती है, इस चीज़ में कोई दो राय नहीं। और सावन का स्पेशली महीना चल रहा है, इस समय पर अगर ये कार्य करेंगे तो आसपास से भी जो है, जैसे देवी देवताओं की पॉजिटिव एनर्जी अभी इस समय पर बहुत बड़ी हुई होती है और आप जो भी पूजा पाठ करते हैं उसका फल आपको निश्चित ही मिलता है। तो इस समय पर अगर ये कार्य कर लेंगे तो आपकी जो है सभी प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण होंगी तथा देवी देवता भी आपसे प्रसन्न होंगे। जिस घर में दीपक जलता है उस घर पर सभी देवी देवताओं का आशीर्वाद सदा बना रहता है, इस बात का ध्यान रखें। हम लोग अगर हमारे मंदिर में दीपक जलाते हैं, स्वास्तिक का चिन्ह बनाते हैं, अगर वहाँ पर पॉजिटिविटी रहेगी तभी आपके घर पे शांति रहेगी, यहाँ पर देवी देवताओं का वास रहेगा, साथ ही साथ आपको जो है देवी देवताओं का आशीर्वाद भी सदैव प्राप्त होगा। अब यहाँ पर स्वास्तिक मनोकामनाओं या फिर धन के लिए ही सिर्फ नहीं माना जाता है, स्वास्थ्य के लिए भी बहुत लाभदायक होता है। बुरे सपने अगर आपको परेशान कर रहे हैं या फिर बेचैनी के कारण आपको रात में नींद नहीं आती है, सोने से पहले अपनी तर्जनी से स्वास्तिक बनाकर सोएं, आपको खुद फ़र्क महसूस होगा। तर्जनी यानी कि हमारी इंडेक्स फिंगर, इंडेक्स फिंगर गुरु की जो फिंगर मानी जाती है। और आपको जब बेचैनी होती है, अगर आप हल्दी से स्वास्तिक बना लेते हैं, अपने रूम में बना लीजिए, प्लेन पेपर पे बना लीजिए, कॉपी में बना लीजिए, कहीं पर भी बनाकर आप जो है उसे रख लीजिए। अगर वाइट पेपर पे जैसे मैंने बताया वैसे बनाकर अपने सिरहाने के नीचे रखकर सो जाते हैं, यानी पिलो के नीचे रखकर सो जाते हैं, तब भी आप देखेंगे बुरे सपने आने आपको बंद हो जाएंगे। स्पेशली अगर बच्चों के साथ ये उपाय करेंगे तो बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिविटी मिलेगी और मॉर्निंग टाइम उनका बहुत बेस्ट होगा, क्योंकि आप हल्दी से तर्जनी उंगली से स्वास्तिक बनाएंगे, यानी गुरु ग्रह को प्रबल करके आप रात में सोएंगे और रात में हमारी जो है सबकॉन्शियस माइंड जो है बहुत एक्टिव रहता है। तो उस समय पर जब आप बच्चे भी सोएंगे उस पिलो के ऊपर सिर रख के, तो आप मॉर्निंग में देखेंगे धीरे धीरे उनका मन जो है बुरी चीज़ों से हटकर, यानी ज़्यादा खेल कूद से, ज़्यादा मोबाइल से, ज़्यादा टीवी से हटकर वो धीरे धीरे पढ़ने की ओर अग्रसर होने लगेंगे। ये उपाय तो हर माता पिता को करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत ही ईजी उपाय है अपने बच्चों के लिए और उनके गुरु ग्रह को प्रबल करने के लिए। और यहाँ पर ये भी बताऊंगी मैं आपको कि हम सदैव कहते हैं पितृदोष है, पितृ, देखिए पितृदोष नहीं होता है वो। हम जब हमारे पितरों को याद नहीं करते हैं, आप देखेंगे जब बच्चे देखेंगे कि हमारे माँ-बाप हमारी तरफ ध्यान नहीं दे रहे, तो हम भी अपने बच्चों से जो है थोड़े, हम भी अपने माता-पिता से थोड़े गुस्से हो जाते हैं कि हमारे मम्मी-पापा हम पे ध्यान नहीं दे रहे। या जब बच्चे हम पर ध्यान नहीं देते तो हम बच्चों से गुस्सा हो जाते हैं कि हमारे बच्चे हम पर ध्यान नहीं दे रहे। तो ये जो है ये पितृ दोष नहीं होता है, ये कुछ समय का जो है अ, सिर्फ एक कुछ समय चल रहा होता है। तो आपको क्या करना है, अगर आप पितरों को दिल से याद करेंगे, उनके नाम का दान करेंगे। दान भी क्या होता है, कौवों को रोटी खिला दी आपने, गाय को रोटी खिला दी आपने, अ, पानी का दान कर दिया आपने, घर में दीपक जला लिया उनके नाम का, तो भी आपका ग्रह दोष जो है या जो आपका पितृ दोष है वो समाप्त हो जाता है। परंतु आपको यहाँ पे स्वास्तिक से पितृदोष कैसे कम करना है आज वो भी बता देते हैं। पितरों की कृपा दृष्टि प्राप्त करने के लिए स्वास्तिक जो है सबसे सरल और सबसे सटीक उपाय है। घर में गोबर से स्वास्तिक का चिन्ह बनाने पर घर पर पितरों की कृपा दृष्टि बनती है, सुख व समृद्धि के साथ शांति बनती है। गाय के गोबर में लक्ष्मी जी का वास माना गया है, तो आपके घर पर जो है आप गाय के गोबर का स्वास्तिक आजकल तो बना बनाया हुआ मिलता है, आप वो लगा सकते हैं घर पर अपने खुद हाथों से अगर बनाकर किसी भी दीवार पर या किसी कागज़ पर बनाकर रख लेते हैं घर के मंदिर में, तो आप देखेंगे कि आपके पितरों की जो कृपा है आपको कैसे प्राप्त होती है। बच्चे जो हैं बुरी संगत से हटकर अच्छी जगह जाने लगेंगे। अगर किचन में लगा लेते हैं तो माँ अन्नपूर्णा की कृपा दृष्टि प्राप्त होगी। घर कर, घर के अगर आप हॉल में लगाते हैं तो मेहमानों का सुख मिलने लगेगा आपको, और मेहमान अगर घर पर आने लगेंगे या आपके घर पर लोगों का आना जाना शुरू होगा तो अपने आप ही माता लक्ष्मी जो है आप पर प्रसन्न होने लगेंगी। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। जय माता दी दोस्तों।